महा विनाश का काउंटडाउन शुरू ये तारीख है 29 अप्रै अंत्रिक से एक एस्ट्रोइड यानी शुद्र घ्रै धर्ती से टकरा सकता है इस एस्ट्रोइड की रफ्तार 31,000 किलोमीटर प्रती घंटा बताई जा रही है वेग्यानिकों की मताविक ये एस्ट्रोइड हिमाले जितना बड़ा बताय जा रहा है नास ये खबर दुनिया के लिए इस वक्त सबसे बड़ी चिंता बन दे है क्या बासे दुनिया बचाने के लिए हमारे पास जिर्फ एक महीने का ही वक्त बचा है तो चलिए आपको बताते हैं इस खबर की पूरी सच्चाई अर्बो साल पहले महा विनाश हुआ था धर्ती से घबराया हुआ है क्योंकि नासा ने भी पुष्टी की है कि आसा ही एक विशाल एस्ट्रोइड एक बार फिर से धर्ती के बेहद करीब से गुजरने वाला है दुनिया बदल देने वाली ये तारी उनत्ती सप्रेल हो सकती है नासा की माने तो फिलहाल चिंता की बात नहीं है लेकिन कई विज्ञानिक इसके बाद भी आशंग का जता रही है कि अगर इसकी टाइमी में कुछ सेकेंड का भी अंतर हुआ तो एस्ट्रोइड धर्ती से टकरा सकता है और तब बहुत मुम्किन है कि इसके बाद डाइनोसोर की तरह पूरी मानव सब्भेता का अंत हो जाए सबसे पहले आपको इस एस्ट्रोइड का नाम बताते हैं इसे 5276 से 1998 में IR2 नाम दिया गया है इसकी रफ्तार 19,000 मील प्रतिघंटा है विज्ञानिकों को अंदाजा है कि एस्ट्रोइड मांट एवरेस जितना विशाल हो सकता है और धर्ती पर टकराया तो तबाही मत सकती ह 6.6 करोड साल पहले जिस एस्ट्रोइड के धर्ती पर टकराने से डाइनसोर खत्म होगे थी उसकी रफ्तार 40,000 मील प्रतिघंटा थी उस वक्त एस्ट्रोइड की टकर इतनी जबर्दस थी कि इससे धर्ती पर जीवन को तीन बार खत्म किया जा सकता था हलागी 2020 के इस स्ट्रोइड की आधी है लेकिन इसी से आप अंदाजा लगाईए कि दुनिया पर अंतरिक्स आ रहा ये खत्रा कितना बड़ा है और क्यों विज्ञाने इसको लेका जादा चिंतित हैं इधर कोरोना वाइरस भी पूरी दुनिया में अपने पैर पसा रहा है और दूसरी तर झाल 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 झाल